मुकेश सहनी उनके साथ लगे हुए हैं। तो उसके हिसाब से अगर ये वो अगर ये घोषणा करते हैं कि उनको बिहार में सरकार बनी तो बड़ा ओहदा दिया जाएगा, तो इसमें कोई आश्चर्यजनक बात नहीं है। मुकेश सहनी अपने आप को किसी भी तरह से एक मल्लाह का, निषाद समाज का नेता अपने आप को बताने में, प्रचारित करने में काफ़ी सफल रहे हैं।
बड़ी जिम्मेदारी का क्या मतलब है? क्या डिप्टी CM की ओर इशारा था?
निषाद जो है मल्लाह समाज को आरक्षण को लेकर के एक लड़ी लंबी लड़ाई लड़ते रहे हैं।
हम्म।
पहले से वो कहते रहे कि जो आरक्षण देगा उसके साथ निषाद समाज जाएगा, अपने आप को सन ऑफ मल्लाह के रूप में भी पेश करते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो अगर कॉम्बिनेशन देखें तो अभी अगर ईबीसी में अगर है मतलब निषाद जाति, तो तेजस्वी के साथ अगर तेजस्वी को की पोस्ट मिलता है तो इसके साथ मुकेश सहनी को डिप्टी CM का पोस्ट बिल्कुल मिल सकता है।
हम्म हम्म
निषाद समाज अगर एक मुश्त हो करके वोट देता है तो उसका फ़ायदा इंडिया गठबंधन को हो सकता है।
हम्म हम्म
लेकिन अभी ये कहना बड़ा मुश्किल होगा कि निषाद समाज इंडिया गठबंधन के साथ जाता है पूरी तरह या कि वो एनडीए की तरफ भी आता है।
हम्म हम्म हम्म
पवन सिंह अगर टिक जाते हैं, तरीके से लड़ते हैं, तो न सिर्फ उपेंद्र कुशवाहा के लिए परेशानी पैदा करेंगे, बल्कि आरा और सासाराम दो और सीटों के लिए भी वो परेशानी का सबब बन सकते हैं एनडीए गठबंधन के लिए।
हम्म हम्म
कहीं ना कहीं यहाँ वहाँ पर दो बाहुबलियों का भी टकराव हो रहा है, इस लिहाज से जो मीडिया में सुर्खियाँ जो है वो बटोर रहा है मुंगेर लोकसभा क्षेत्र। पहले से ही एक बाहुबली मैदान में थे, अशोक महतो के रूप में उनकी पत्नी लड़ रही है उन, और दूसरी तरफ से अब अनंत सिंह वहाँ प्रचार के लिए चले गए हैं।
हम्म हम्म हम्म।
तो अब ये जो है वहाँ पर थोड़ा सा मुकाबला और दिलचस्प हो गया है।
चौथे चरण के चुनाव को आप मान रहे हैं कि टक्कर की लड़ाई होगी फिर?
बहुत ही टक्कर की लड़ाई होगी।
हम्म
और मतलब आपको बताया कि जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ रहा है और ये जातीय कलर ले रहा है, कास्ट कलर में जा रहा है, वैसे वैसे मुकाबला और कठिन होता जा रहा है।
हम्म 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 नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राज मोहन तिवारी। देखिए, बिहार में लोकसभा चुनाव के दंगल में आज का दिन काफी अहम रहा, क्योंकि एक तरफ जहां काराकाट में त्रिकोणीय मुकाबले को लेकर उपेंद्र कुशवाहा ने भी अपना नामांकन पर्चा भर दिया, तो वहीं बक्सर पर सुधाकर सिंह ने भी इस बार राजद के टिकट पर दावा ठोक दिया है। मिथिलेश तिवारी ने भी अपना नामांकन पर्चा भरा। जहानाबाद में बसपा के टिकट पर अरुण कुमार ने नामांकन पर्चा भरा। तो वहीं बात अगर पटना साहिब की करें तो पूर्व केंद्रीय मंत्री मौजूदा सांसद रविशंकर प्रसाद ने भी अपना नामांकन पर्चा भरा है। इसके अलावा अगर बात करें तो जिस प्रकार से धुआंधार प्रचार प्रसार चल रहा है, उसमें तेजस्वी यादव और मुकेश सहनी की जोड़ी बिहार के अलग अलग संसदीय क्षेत्रों में अपने उम्मीदवारों के पक्ष में वोटरों को गोलबंद करने के लिए पूरा जोर लगा रही है। और उसी कड़ी में एक तरफ पलामू में भी जनसभा को दोनों ही नेताओं ने संबोधित किया, फिर बक्सर गए और उसके बाद उजियारपुर लोकसभा के मोरवा में तेजस्वी यादव ने भाषण के दौरान मुकेश सहनी को लेकर बड़ा वादा कर दिया। साफ तौर पर कहा कि अपनी सरकार आई, यानी कि महागठबंधन की सरकार बिहार में जब बनेगी तो मुकेश सहनी को बड़ा पद देंगे, बड़ी जिम्मेदारी देंगे। तो राजनीतिक हलचल तेज है। तीन चरणों का चुनाव संपन्न हो गया है, चौथे चरण की वोटिंग तेरह मई को होनी है। ऐसे में किस प्रकार के राजनीतिक हालात और परिस्थितियां बन रही हैं उस पर बात करेंगे। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार भोलानाथ जी हैं। कैसे देख रहे हैं जो तीन चरणों का चुनाव हुआ और अब जो राजनीतिक प्रचार प्रसार चल रहा है?
देखिए, तीन चरणों के चुनाव में बिहार में अब तक चौदह सीटों पर मतदान हो चुका है।
हम्म।
पहले फेज में चार, दूसरे फेज में पाँच और तीसरे फेज में पाँच।
हम्म,
तो इस तरह से चौदह सीटों पर जो मतदान हुआ है उसके हिसाब से हम लोग जो अगर देखें तो एनडीए की तरफ से ये कोशिश हो रही थी कि ये चुनाव पार्टी के आधार पर लड़ी जाए, लेकिन लालू यादव का जो एक राजनीतिक एक सियासी महारत हासिल है और मतलब उस क्षेत्र के एक माहिर खिलाड़ी माने जाते हैं, तो एक बात में इस तरीके से वो कामयाब रहे हैं कि उस चुनाव को जो एनडीए विकास और पार्टी के और तमाम मुद्दों पर लड़ना चाह रही थी, उसको फिर बिहार में खींचकर जाति के मुद्दों पर ले आए हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो जाति के आधार पर ही फिर नए सिरे से गोलबंदी हो रही है। तो ये लालू यादव की कहीं ना कहीं एक बड़ी उपलब्धि मानी जाएगी कि जहाँ की बिहार में कुछ वैसे खास कहने के लिए नहीं है और यहाँ पर आम तौर पर जाति को लेकर के बिहार को काफ़ी सेंसिटिव स्टेट माना जाता है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो लालू यादव अगर इस चुनाव को बिहार की तरफ, जाति की तरफ खींच करके लाते हैं तो जाहिर सी बात है कि फिर जातियों का ध्रुवीकरण होगा और फिर चुनाव में उसका लाभ आ, कितना किसको मिलता है ये थोड़ा सा देखना दिलचस्प होगा।
हम्म। हम्म।
वैसे भाजपा की या कहें कि एनडीए की कोशिश ये है कि उसको जो है, जो अभी तक का मोदी जी का जो प्रचार और जो बयान जो इस तरह से आए हैं उसके हिसाब से ये सांप्रदायिक एक तरह से धर्म के ध्रुवीकरण पर ये चुनाव लड़ा जा रहा है उनकी तरफ से।
हम्म। हम्म।
जैसे मुसलमानों को आरक्षण नहीं देने की बात हो रही है या वंचितों को आरक्षण छीन नहीं छीनने की बात हो रही है दलितों की, तो मोदी जी जहां ये चाह रहे हैं कि अगर आप देखिए, अगर धार्मिक आधार पर ध्रुवीकरण होता है तो ये चुनाव 80 वर्सेस 20 परसेंट का होगा।
हम्म। हम्म।
मतलब 80 परसेंट बहुसंख्य हिंदू हैं, वो चाह रहे हैं कि बहुसंख्य हिंदू उनके पक्ष में आए, ध्रुवीकरण हो और उनको उसका लाभ मिले।
हम्म।
लेकिन अगर जातीय आधार पर होगा तो 80 परसेंट के हिंदुओं में ही कई जातियां हैं, यादव हैं, कुशवाहा हैं और दलित हैं, पिछड़े हैं, अति पिछड़े हैं।
हम्म।
तो इस तरह से एक तरह से आप देखिए कि ये चुनाव अगर जातीय आधार पर होता है तो कई सीटों पर जो अभी तक की रिपोर्ट आ रही है तीन चरणों की, उसमें काफ़ी कांटे की टक्कर हुई है और उसमें कई सीट जो है अभी तक के जो चर्चा में जो है, वैसे तो सारा खुलासा चार तारीख को होगा या एक तारीख को एग्जिट पोल आएगा, उसमें ये बातें आएंगे, लेकिन जो अभी तक जो खुलासा हो रहा है, जो चर्चाओं में जो बात आ रही है, उसके हिसाब से मुकाबला काफ़ी कांटे का है, टक्कर का है और कई सीटों पर यह कहना बड़ा मुश्किल है कि किसकी जीत होगी।
हम्म हम्म। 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 मैं दोनों ही तरफ से जिस प्रकार की राजनीति करने की कोशिश की गई है, ध्रुवीकरण कर वोटों में सेंधमारी की कोशिश की गई है, दोनों ही तरफ के खेमे कामयाब होते दिखाई दे रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए आप थर्ड फेज के चुनाव के दिन लालू यादव का एक बयान देखिए, वो दोपहर में ये बयान देते हैं कि मुसलमानों को आरक्षण मिलना चाहिए, मुसलमानों को आरक्षण देंगे।
हम्म। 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 हम्म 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 हम्म।
इसके आधार पर आप देखिएगा पोलिंग परसेंटेज, तो ये बात कोई ढकी छुपी नहीं है, आप चुनाव आयोग के साइट पर जाकर इस बात को देख सकते हैं कि अररिया में, जो कि जहाँ के सबसे ज़्यादा मुस्लिम मतदाता थे, करीब सात लाख के करीब, वहाँ पर वोटिंग परसेंटेज अचानक शूट किया और काफ़ी बढ़ गया, चालीस परसेंट के करीब चला गया था।
हम्म। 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 हम्म हम्म। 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 हम्म।
तो ये हम नहीं कह सकते हैं कि लालू यादव के इस बयान का मुसलमानों पर कितना असर हुआ या हिंदुओं पर कितना असर हुआ, लेकिन वोट का जो शूट आउट जो हुआ, जो वोट परसेंटेज बढ़ा, वो साफ साफ पर दिखा कि इस तरह के बयान से किस तरह से सियासत बिहार की गर्म हो रही है।
हम्म। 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 हम्म।
जी
चालीस की चालीस में जो नारा एनडीए खेमे ने दिया है, क्या अब तक के चौदह सीटों के चुनाव में उसमें वो कामयाब होते दिखाई दे रहे हैं?
बिल्कुल नहीं। जहाँ तक आप किसी भी सोर्स से कहीं से भी पता कर लें और जो चुनावी क्षेत्रों में जो लोग घूम रहे हैं, इवन दोनों पार्टियों के लोग, हम ये नहीं कह सकते हैं कि किस पार्टी का कौन है तो उसके हिसाब से अपना दावा करेगा कि हम ही सब जीत रहे हैं, लेकिन कई सीटों पर जैसे मान लीजिए कि एनडीए के नेता भी ये कहते घूम रहे हैं कि यहाँ पर बहुत कड़ा मुकाबला है, देखिए क्या होता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म।
तो जब इस तरह की बात आती है तो इसका मतलब साफ होता है कि आप कई सीटों को लूज कर रहे हैं।
हम्म।
अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि बिहार की 40 सीटों में से पिछले बार एनडीए की झोली में उनतालीस सीटें आई थी, एक सीट केवल किशनगंज जो है वो कांग्रेस के खाते में गई थी और इस तरह से महागठबंधन की नाक बची थी।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस बार अगर मान लीजिए कि तीस बत्तीस सीट ही एनडीए को आती है और आठ सात आठ या दस सीट अगर इंडिया गठबंधन या बिहार के हिसाब से कहें तो विपक्षी महागठबंधन अगर ले लेता है तो इसके पास खोने को कुछ नहीं है, पाने को बहुत कुछ है।
हम्म। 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 बहुत कुछ है, बिल्कुल।
तो अगर आप देखें कि राजद की सीटें अगर पाँच सात आठ बढ़ जाती हैं तो उसके लिए एक बड़ी उपलब्धि होगी कि जहां पर एनडीए के तमाम नेता ये दावे करते फिर रहे थे कि हम इस बार उनतालीस नहीं सभी चालीस सीटों पर जीतेंगे, तो ये एक बड़ा डेंट होगा कि तीस बत्तीस सीटों पर एनडीए अगर रह जाती है तो राजद के लिए या इंडिया गठबंधन के लिए, महागठबंधन के लिए, कांग्रेस के लिए ये एक बड़े, बहुत बड़ी उपलब्धि होगी।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
जी।
अच्छा, जिस तरीके से आईएनडीआईए गठबंधन का जिम्मा तेजस्वी यादव और मुकेश सहनी ने अपने कंधों पर उठाया है और लगभग जगह चेहरे तो उन्हीं के दिखाई दे रहे हैं प्रचार प्रसार में, और तेजस्वी यादव ने जिस प्रकार से आज उजियारपुर लोकसभा के मोरवा में मुकेश सहनी के कंधे पर हाथ रख के कहा कि इनको बड़ी जिम्मेदारी हम देंगे, इसका क्या अर्थ निकाला जाए?
देखिए, अभी अगर आप जहाँ तक प्रचार की स्ट्रेटजी, रणनीति को देखें तो एनडीए के रणनीति में अगर आप देखेंगे तो उसके जितने भी घटक दल बिहार में हैं वो सभी घटक दल के नेता, मांझी, उपेंद्र कुशवाहा, भाजपा नीति के नेता, दिल्ली ये नीतीश कुमार जदयू के नेता, वो सभी एक मंच पर दिखते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन अगर आप दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन को देखें तो उनके मंच पर अभी तक सिर्फ तेजस्वी यादव और मुकेश सहनी ही दिख रहे हैं, जो वीआईपी के सुप्रीमो हैं और इधर नेता विपक्ष हैं और राजद के नेता हैं तेजस्वी यादव, तो यही दोनों दिख रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो ये अब एक युगलबंदी दोनों की चल रही है प्रचार में।
हम्म हम्म।
तो अभी तो देखिए बिहार विधानसभा चुनाव का बात आगे की है, बात की है, हो सकता है इसी साल हो जाए या हो सकता है कि अगले साल है।
हाँ। हम्म। हम्म।
जैसी चर्चा है कि लोकसभा चुनाव में अगर सब कुछ ठीक रहा तो हो सकता है कि तुरंत बाद विधानसभा के चुनाव हो जाए, लेकिन अगले साल इसकी ज़्यादा उम्मीद है, मतलब अगले साल इसका शेड्यूल है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो अगर अभी के चुनाव के हिसाब से आप देखें तो एनडीए ये तेजस्वी यादव के साथ मुकेश सहनी ही धुआंधार प्रचार में जुटे हुए हैं। इंडिया गठबंधन का, विपक्षी महागठबंधन का कोई नेता और साथ में नहीं दिखता है, कोई चेहरा नहीं दिखता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जाहिर सी बात है कि जब सब जगह ये दोनों जोड़ी जा रही है और मुकेश सहनी उनके साथ लगे हुए हैं, तो उसके हिसाब से अगर ये वो अगर ये घोषणा करते हैं कि उनको बिहार में सरकार बनी तो बड़ा ओहदा दिया जाएगा, तो इसमें कोई आश्चर्यजनक बात नहीं है।
हम्म।
ये पहले से मान के चला जा रहा है कि अगर बिहार में इंडिया गठबंधन की सरकार बनती है, हालांकि ये बात अभी नहीं कही जा सकती है किसकी सरकार बनेगी, लेकिन अगर ऐसा बंद होता है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि उनको एक बड़ी जिम्मेदारी दी जाए।
हम्म।
लेकिन अगर आप पिछले विधानसभा चुनाव की बात करें तो यही मुकेश सहनी हैं जो तेजस्वी यादव पर यह पीठ में छुरा घोंपने का आरोप लगा करके और उनके महागठबंधन को छोड़ करके और चले गए थे, और इसको लेकर के मौर्या होटल में जो तमाशा हुआ था वो किसी से छुपा नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन सियासत में और जंग में कभी भी कुछ भी, सियासत की जंग में कभी भी कुछ भी हो सकता है, संभव हो सकता है, इसके लिए हम आप कुछ प्रिडिक्शन नहीं कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो इस बार मुकेश सहनी काफ़ी कोशिश कर रहे थे कि इंडिया से उनका गठबंधन हो जाए, वो सीटों को लेकर के बार्गेन हो चल रहा था, वो बात नहीं पटी तो फिर वो मुकेश सहनी के मुकेश सहनी तेजस्वी यादव के पास गए।
हम्म।
वहाँ पर उनको तीन सीटों पर तीन सीटों का ऑफर मिला। तो इस बार इसके बाद वो लगातार तेजस्वी यादव के साथ घूम रहे हैं। दोनों युवा नेता हैं, दोनों साथ घूम रहे हैं, अपना प्रचार कर रहे हैं। इसी क्रम में तेजस्वी यादव को ये घोषणा की है। तो अभी अगर बिहार में सरकार बनती है उसके बाद इसको देखा जाए।
तो बड़ी जिम्मेदारी का क्या मतलब है? क्या डिप्टी सीएम की ओर इशारा था?
देखिए, जहाँ तक बिहार में हमने आपको शुरू में ही कहा कि बिहार पॉलिटिकली और कास्ट वाइज काफ़ी सेंसिटिव स्टेट है।
हम्म।
तो निषाद जो है मल्लाह समाज को आरक्षण को लेकर के एक लड़ी लंबी लड़ाई लड़ते रहे हैं।
हम्म।
पहले से वो कहते रहे कि जो आरक्षण देगा उसके साथ निषाद समाज जाएगा, अपने आप को सन ऑफ मल्लाह के रूप में भी पेश करते हैं।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो अगर कॉम्बिनेशन देखें तो अभी अगर ईबीसी में अगर है मतलब निषाद जाति, तो तेजस्वी के साथ अगर तेजस्वी को की पोस्ट मिलता है तो इसके साथ मुकेश सहनी को डिप्टी सीएम का पोस्ट बिल्कुल मिल सकता है।
हम्म हम्म।
इसमें कोई आश्चर्यजनक आश्चर्य नहीं होना चाहिए।
हम्म। मुकेश सहनी का तेजस्वी के साथ घूमने से मल, जो निषाद समाज के वोटर हैं, क्या वो इस गठबंधन के साथ गए हैं? क्योंकि कहा जाता है कि वो वोटर तो एनडीए का रहा है।
देखिए, इसमें दो बातें आपको देखनी होगी कि मुजफ्फरपुर में अजय निषाद के पिताजी जय ना कैप्टन जय नारायण निषाद मल्लाह समाज के, निषाद समाज के एक बड़े नेता थे।
हम्म। हम्म।
उनके बाद अजय निषाद मुजफ्फरपुर से जीते, दो बार जीते, इस बार उनका टिकट कट गया।
हम्म।
लेकिन अजय निषाद भी अब फिर कांग्रेस के पाले में आ गए हैं और कांग्रेस से चुनाव लड़ रहे हैं वहाँ से।
हम्म हम्म।
तो इस बीच मुकेश सहनी अपने आप को किसी भी तरह से एक मल्लाह का, निषाद समाज का नेता अपने आप को बताने में, प्रचारित करने में काफ़ी सफल रहे हैं।
हम्म।
तो ये इसमें एक चीज़ जो दूसरी बात मैं कह रहा था कि एक बात और देखना होगा कि किस लोकसभा क्षेत्र में निषाद समाज का कितना वोट है।
हम्म।
बहुत ऐसे लोकसभा हैं जहां पर कि उनकी भूमिका बहुत नहीं है, लेकिन कई लगभग 10-11 सीटें ऐसी हैं बिहार की लोकसभा की जहां की उसमें मुजफ्फरपुर भी है, तो वहाँ पर निषाद समाज की अच्छी संख्या है और निषाद समाज अगर एक मुश्त हो करके वोट देता है तो उसका फ़ायदा इंडिया गठबंधन को हो सकता है।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अभी ये कहना बड़ा मुश्किल होगा कि निषाद समाज इंडिया गठबंधन के साथ जाता है पूरी तरह या कि वो एनडीए की तरफ भी आता है, तो ये थोड़ा सा देखना होगा हमें।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, काराकाट लोकसभा पवन सिंह भोजपुरी के पावर स्टार उतर गए हैं। अब कहा जा रहा है कि बड़ी दिक्कत हो गई है उपेंद्र कुशवाहा के सामने। आज नामांकन पर्चा तो उन्होंने भर दिया। आपको क्या लगता है, सच में उपेंद्र कुशवाहा के सामने बड़ी मुसीबत खड़ी हो गई है?
देखिए, पवन सिंह का जो स्टारडम है भोजपुरी सिनेमा के ज़रिए, उसका असर केवल काराकाट में नहीं है, आरा और सासाराम इस सब क्षेत्रों में भी उनका काफ़ी असर है।
हम्म हम्म।
तो अगर बात यही आ रही है कि अगर पवन सिंह तरीके से लड़ जाएं, टिक जाएं, चूँकि इस तरह के लोग जो हैं वो थोड़ा सुविधाओं के आदी होते हैं, इस गर्मी धूप में प्रचार करना, निकलना और लगातार कैंपेन करना एक थोड़ा सा सीजन पॉलिटिशियन के लिए भी आसान नहीं होता है, और इस तरह के जो लोग अचानक रण क्षेत्र में कूदते हैं उनके लिए और मुश्किल हो जाता है। लेकिन पवन सिंह अगर टिक जाते हैं, तरीके से लड़ते हैं, तो न सिर्फ उपेंद्र कुशवाहा के लिए परेशानी पैदा करेंगे, बल्कि आरा और सासाराम दो और सीटों के लिए भी वो परेशानी का सबब बन सकते हैं एनडीए गठबंधन के लिए।
एनडीए गठबंधन के लिए।
जी।
आज आज अरुण कुमार जहानाबाद से पूर्व सांसद बसपा के टिकट पर नामांकन किए हैं। अब वहां तो लड़ाई चतुष्कोणीय बनते जा रही है। सुरेंद्र यादव राजद के, जेडीयू के चंदेश्वर चंद्रवंशी, एक भूमिहार नेता है आशुतोष कुमार, वो भी उतर गए हैं। आपको लगता है कि वहां पर मामला फंस गया है जेडीयू के लिए?
देखिए, पिछले बार के चुनाव को अगर हम लोग गौर करें तो चंद्रेश्वर चंद्रवंशी मात्र 1700 वोट से जीते थे। बहुत ही मामूली मार्जिन होता है, विधानसभा के लिए भी मार्जिन मामूली मार्जिन है और लोकसभा के लिए तो बिल्कुल ही नहीं के बराबर है। तो ये बात आ रही थी कि शायद जदयू अपना उम्मीदवार बदले, लेकिन जदयू उम्मीदवार नहीं बदला गया। इसका एक कारण ये भी रहा होगा कि अति पिछड़ा समाज को, जो कि पिछले बार के जो जाति आधारित सर्वे में यह बात आई कि 36 परसेंट, यानी कि सबसे अधिक बिहार में अगर कोई जाति अकेले है तो अति पिछड़ा समाज है। तो nitishkumar या जदयू नेतृत्व तो नहीं चाहता होगा कि अति सम, अति पिछड़ा समाज को नाराज़ करें, तो फिर से उनको टिकट दिया गया। हालांकि उम्मीदवार बदले भी जाते हैं, बदले भी जा सकते थे, उसी समाज के किसी और को दिया जा सकता था। लेकिन अगर उधर से सुरेंद्र यादव हैं और इधर से हैं, तो इनके खिलाफ एक एंटी इनकम्बेंसी का भी मामला चल रहा है। इनके बेटे पर भी कुछ आरोप लगे थे। तो एक और बात ये रही, फिर सुरेंद्र यादव की भी छवि एक बाहुबली की है, लेकिन इलाके में के लोगों में वो चंद्रेश्वर चंद्रवंशी से ज़्यादा लोकप्रिय हैं। तो इस लिहाज से फिर मार्जिन कम है, तो इस लिहाज से देखिए तो पहले से ही मुकाबला काफ़ी कड़ा था और चुनौती भरा था भरा था चंद्रेश्वर चंद्रवंशी के लिए। और अब अरुण कुमार आ गए हैं जो कि स्थानीय भी हैं और वो खुद भी चाह रहे थे टिकट वहाँ से, लेकिन उनको टिकट नहीं मिला। इसी नाराज़गी में वो लो, लोजपा रहा यानी कि चिराग पासवान की जो पार्टी है उसको छोड़ भी दिए थे और अब बसपा से मैदान में कूदे हैं। तो अब अब कितना ये वोट लाते हैं ये एक अलग बात है, लेकिन जितना भी वोट लाएंगे अगर जीतने की स्थिति में नहीं रहते हैं तो चंद्रेश्वर चंद्रवंशी के लिए मुसीबत तो जरूर खड़ी कर देंगे। तो ये एक सीन है वहाँ का।
और चौथे चरण की वोटिंग अब तेरह मई को होगी, पांच सीटों पर वोट होना है। और सबसे बड़ी बात है कि बेगूसराय और मुंगेर दो हॉट सीटें हैं वहां पर। एक तरफ अशोक महतो के चुनावी मैदान में आने से चर्चा काफ़ी ज़्यादा है, दूसरी तरफ बेगूसराय में गिरिराज सिंह का विरोध काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। तो चौथे चरण को वोटिंग को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, चौथे चरण में बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि मुंगेर काफ़ी हॉट सीट बन चुका है।
हम्म।
वहाँ पर ललन सिंह जो कि जदयू के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं, चुनाव लड़ रहे हैं और उनके सामने अशोक महतो की पत्नी चुनाव लड़ रही हैं, अनीता देवी।
हम्म।
तो ये पहले से ही एक बाहुबली मैदान में थे, अशोक महतो के रूप में उनकी पत्नी लड़ रही है उन, और दूसरी तरफ से अब अनंत सिंह वहाँ प्रचार के लिए चले गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब ये जो है वहाँ पर थोड़ा सा मुकाबला और दिलचस्प हो गया है कि एक तरफ ललन के सिंह के लिए प्रचार कर रहे हैं, ये ललन सिंह के लिए प्रचार कर रहे हैं अनंत सिंह, और दूसरी तरफ अपनी पत्नी के लिए प्रचार में और तमाम तरह के जतन करने में लगे अशोक महतो।
हम्म। अनंत सिंह। हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं यहाँ वहाँ पर दो बाहुबलियों का भी टकराव हो रहा है।
हम्म।
इस लिहाज से जो मीडिया में सुर्खियाँ जो है वो बटोर रहा है मुंगेर लोकसभा क्षेत्र।
हम्म।
तो ये, ये एक तो अलग है। दूसरा पटना साहिब क्षेत्र है। पटना साहिब भी देश के लोकसभा क्षेत्र के चुनाव में, लोकसभा चुनाव में एक बड़ी अहम भूमिका रहता रखता है।
हम्म। हम्म।
और यहाँ से रविशंकर प्रसाद जो कि पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं और सांसद भी रहे हैं पिछले बार के, तो उनकी उन, उन्होंने नामांकन कर दिया है।
हम्म।
उनके सामने में मीरा कुमार के बेटे अंशुल हैं।
हम्म।
अब देखना होगा कि क्या होता है, लेकिन जो पटना साहिब लोकसभा क्षेत्र है वो अभी तक के हिसाब से एनडीए खासकर भाजपा के लिए बहुत ही मुफीद क्षेत्र रहा है, क्योंकि वहाँ पर कारोबारी वर्ग और फॉरवर्ड क्लास और ये सब मिल करके एक मुश्त वोट भाजपा को देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक कहावत भी है कि भाजपा वहाँ पर किसी को भी खड़ा कर दे जीत जाए।
हम्म।
फिर रविशंकर प्रसाद की तो एक हैसियत है, जाने माने विधिवेत्ता है, न्याय मंत्री रह चुके हैं और काफ़ी चतुर कुशल राजनीतिक खिलाड़ी हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो उनके सामने अंशुल कितना टिकते हैं, कितना उनको चुनौती दे पाते हैं, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। वैसे अंशुल के अंशुल जो है आपको पता ही होगा, मीरा कुमार के पुत्र हैं।
हम्म। हम्म।
मीरा कुमार इस बार सासाराम से उन्होंने चुनाव लड़ने के से इनकार कर दिया था।
हम्म।
इसके बाद उनके बेटे की बात आ रही थी कि कहाँ से लड़ेंगे, तो अब उनको पटना साहिब क्षेत्र से उतारा गया है। तो देखना होगा कि क्या होता है वहाँ पर।
हम्म। तो पटना साहिब में तो वोटिंग सातवें चरण में एक जून को होगी, लेकिन चौथे चरण के चुनाव को आप मान रहे हैं कि टक्कर की लड़ाई होगी फिर?
बहुत ही टक्कर की लड़ाई होगी।
हम्म।
और मतलब आपको बताया कि जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ रहा है और ये जातीय कलर ले रहा है, कास्ट कलर में जा रहा है, वैसे वैसे मुकाबला और कठिन होता जा रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
दूसरी तरफ उधर जो केंद्र से या मोदी की तरफ से या राहुल गांधी या खड़गे की तरफ से जो बयानबाजी हो रही है, उस तरह उसके हिसाब बरक्स देखें तो ये चुनाव आने वाले दिनों में और भी कड़ा होने जा रहा है, कड़ी चुनौती वाला होने जा रहा है, कांटे कड़ा कांटे की टक्कर रहेगी दोनों गठबंधनों में।
कड़ी चुनौती वाली। हम्म, दोनों गठबंधन। बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो देखिए किस प्रकार से बिहार में राजनीति का हालात बनते जा रहे हैं। तीन चरणों के चौदह सीटों के चुनाव में ही बहुत कुछ हमने देखा, लेकिन आगे भी आपको वही लड़ाई देखने को मिलने वाली है। तेरह मई को घमासान पांच सीटों पर होगा, लेकिन उससे एक दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पटना में रोड शो है और फिर उसी दिन यानी तेरह मई को वोटिंग के दिन प्रधानमंत्री कई जगहों पर हाजीपुर, छपरा और मुजफ्फरपुर में जनता को संबोधित भी करेंगे। तो काफ़ी ज़्यादा जो लड़ाई है वो बिहार में मज़ेदार बनते जा रही है, एक तरफा अब तक देखने को नहीं मिल रहा है। तो ऐसे में देखना होगा कि आगे जनता किसके बातों से, किसके भाषणों से ज़्यादा प्रभावित होती है और कौन सा गठबंधन दूसरे के वोट बैंक में सेंधमारी में कामयाब होता है। बने रहिएगा Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।